Welcome to C A Guru ji classes dot com. आज की वीडियो उनके लिए डेडिकेटेड है जिनके घर में है girl child. गवर्नमेंट का मिशन है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। इसी योजना के अंदर Sukanya Samriddhi Yojana गवर्नमेंट ने लॉन्च करी थी दो हज़ार पंद्रह में। तो अगर आपके घर में भी बेटी है, उसका फ्यूचर तो आप इससे सिक्योर कर ही सकते हैं, साथ ही इसमें आपको मिलता है ट्रिपल ई बेनिफिट। क्या है ये ट्रिपल ई बेनिफिट, इस वीडियो में डिटेल में जान रहे हैं। आप खुद तो ये वीडियो देख ही रहे हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ इसे ज़रूर शेयर करें जिनके घर में भी बेटी है। इसको शेयर करने के लिए आपको वीडियो के नीचे दिया है शेयर का बटन, आप व्हाट्सएप पे इसे ईजिली शेयर कर सकते हैं। यहाँ डिटेल में आपको आर्टिकल दिख रहा है, आप इसे कभी भी पढ़ सकते हैं। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दिया है। मैं आपको इसके कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रही हूँ। इस स्कीम को हम ब्रीफ में बोलते हैं Sukanya Samriddhi Yojana या एस एस वाई। ये आपके girl child के फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए है, क्योंकि पेरेंट्स का सबसे बड़ा जो कंसर्न है वो है एक बेटी की शादी और उसकी हायर एजुकेशन। ये दोनों ही सिक्योरिटीज़ आपको इसमें पैसा जमा कराने से मिलती है। और तीसरा बेनिफिट है इसमें ट्रिपल ई। अब ये क्या है पहले इसे समझते हैं, फिर मैं आपको पूरी योजना के बारे में बता रही हूँ। इसका मतलब है एग्जाम, इसका मतलब है एग्जाम्प्ट, इसका भी मतलब है एग्जाम्प्ट। ये क्या मतलब हुआ? यानी जब आप इस स्कीम में पैसा डालोगे, जितना भी अमाउंट डालोगे, मान लो आपने एक साल में वन पॉइंट फाइव लाख जमा कराया, ये Tax फ्री है, सेक्शन एटी सी में आपको इसकी डिडक्शन मिलती है। Then इस पे मिलता है इंटरेस्ट, ये इंटरेस्ट भी एग्जाम्प्ट है, Tax फ्री है। और फिर इसकी जब मैच्योरिटी होगी तो मैच्योरिटी पे मिलने वाला पैसा भी एग्जाम्प्ट है। इसीलिए भी इस स्कीम को बहुत ज़्यादा पसंद करा जाता है, क्योंकि इसमें Tax का बर्डन तो है ही नहीं और इंटरेस्ट का रेट भी बैंक के इंटरेस्ट रेट से बहुत ज़्यादा है। कोई भी बैंक आपको तीन से चार परसेंट का इंटरेस्ट देता है, इतना ही पोस्ट ऑफिस देता है आपको। सेविंग्स अगर आप करते हो, उसमें सेविंग अकाउंट में पैसा डालते हो, एफ डी पे छः परसेंट तक का ब्याज मिलता है। इसके अंदर राइट now twenty twenty four में आपको eight point two percent interest rate दिया जा रहा है। ये हर साल चेंज किया जाता है। जब ये योजना आई थी तब इसमें नाइन पॉइंट वन परसेंट का इंटरेस्ट रेट था। तो यहाँ मैंने कोई भी योजना आती है उसी कुछ ना कुछ कंडीशन होती ही है। सबसे पहले बात करते हैं बेटी की एज की। तो आपकी अगर डॉटर है और उसकी age up to ten years है तो आप अभी भी ये अकाउंट ओपन करा सकते हैं, या फिर मैं आपको सजेस्ट करूंगी जैसे ही घर में girl child हो उसका सुकन्या समृद्धि अकाउंट साथ साथ ही ओपन करा ले। वैसे दस साल तक की एज का क्राइटेरिया है सुकन्या समृद्धि अकाउंट ओपन कराने का। अगर आपकी डॉटर ग्यारह साल की है और अब आप सोच रहे हैं तो ये अकाउंट आप ओपन अब नहीं करा पाएंगे। ये है इसकी पहली कंडीशन।
दूसरा है कि ये up to two girls child के लिए अलाउड है, ठीक है। अगर आपकी दो बेटियां हैं तो दोनों का आप ओपन करा सकते हैं सुकन्या समृद्धि अकाउंट। अगर आपकी तीन बेटियां हैं तो आप तीन में से किन्हीं भी दो का करा सकते हैं, पर तीनों का नहीं। पर इसकी एक एक्सेप्शन है, अगर ट्विंस girl child हुई है, पहली बार में ही दो हो गई हैं, तो आप दोनों के लिए इकट्ठा करा सकते हैं, या फिर पहले एक girl child हुई है फिर ट्विन गर्ल चाइल्ड हो गई हैं, तो उस केस में तीन सुकन्या समृद्धि भी ओपन कराए जा सकते हैं। ये इसकी एक्सेप्शन है। तीसरी इसकी कंडीशन है कि इसमें आपको पैसे जमा ज़रूर कराने हैं, बट बहुत ही मिनिमम अमाउंट है। टू फिफ्टी रुपीज़ से शुरू करके वन पॉइंट फाइव लाख तक आप इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं। यानी कि चाहे कोई गरीब है या अमीर है, सभी इस स्कीम का बेनिफिट ले सकते हैं और ले भी रहे हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में ही अप्रॉक्सीमेट फोर करोड़ सुकन्या समृद्धि अकाउंट खुले हैं ऑल ओवर इंडिया। तो बहुत सारे पर्सन इसका बेनिफिट ले रहे हैं। जब ये स्कीम आई थी ना, आते ही तब भी डेढ़ दो करोड़ के करीब अकाउंट ओपन हो गए थे। तो ये है कि टू फिफ्टी रुपीज़ आप मिनिमम जमा कराएं, तो अगर आपका पॉकेट अलाउ नहीं करता है, जितने पैसे आपके पास हैं आप जमा करा सकते हैं और कभी भी जमा करा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि एक ही बार में अमाउंट डिपॉजिट कराना है, जब भी अवेलेबल है, मंथली अवेलेबल है, किसी दिन अवेलेबल है, तो कभी भी जाके आप ये पैसा जमा करा सकते हैं। अब आप कहेंगे कि हमें कहाँ पे ये अकाउंट ओपन कराना है, ये सारे बैंक्स आपको फैसिलिटी देते हैं प्लस पोस्ट ऑफिस। तो कोई भी बैंक और पोस्ट ऑफिस आपको ये फैसिलिटी देता है, आप सुकन्या समृद्धि अकाउंट ओपन करा सकते हैं। पर्टिकुलर जाके वहाँ पे बोलेंगे तो वो आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड करेंगे। Then इसकी पांचवी कंडीशन है, आपको ये पैसा पंद्रह साल तक जमा कराना है। फिफ्टीन ईयर्स तक आपको अमाउंट डिपॉजिट कराना पड़ेगा। एक बार ये अकाउंट ओपन कराने के बाद मिनिमम लिमिट है टू फिफ्टी और मैक्सिमम है वन पॉइंट फाइव लाख, ठीक है। इससे ज़्यादा आप डिपॉजिट नहीं करा सकते। एंड सिक्स्थ इसकी कंडीशन है कि इक्कीस इयर्स के बाद, अकाउंट खुलवाने के इक्कीस इयर्स के बाद ही आप इसमें से पैसा विड्रॉ कर पाएंगे। बट इसकी एक एक्सेप्शन, अगर आपकी girl child अठारह इयर्स के अबव हो जाए, अठारह इयर्स है उससे अबव, और आपको उसकी मैरिज के लिए पैसा चाहिए तो आप इसका प्री मेच्योर विड्रॉल करा सकते हैं, या फिर उसकी हायर एजुकेशन के लिए पैसा चाहिए तो अकाउंट में जितना पैसा उसके फिफ्टी परसेंट तक आपको मैच्योरिटी अमाउंट मिल जाता है। अब मैं आपको दिखा रही हूँ इसका इंटरेस्ट रेट। देखिए, जब से सुकन्या समृद्धि स्कीम आई टू थाउजेंड फिफ्टीन में अनाउंस हुई थी, तब से लेके ये इंटरेस्ट रेट का पैटर्न है। टू थाउजेंड फिफ्टीन में nine point one percent, two thousand sixteen में नाइन पॉइंट टू, then ये क्वार्टरली कुछ बार चेंज हुआ है, बीच में भी चेंज हुआ है, कम कर दिया। तो अब अभी आप देखेंगे फर्स्ट जनवरी से thirty first March twenty twenty four तक एट पॉइंट टू परसेंट का इंटरेस्ट रेट है। अभी भी यही चल रहा है करंट, अभी अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में ये वीडियो बना रही हूँ मैं, तो अभी भी ये इंटरेस्ट रेट एट पॉइंट टू है। तो ये चेंज होता रहता है, फ्लक्चुएट होता रहता है, बट काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न ये अभी दे रहा है। अगर आपको जानना है कितने स्टेट वाइज अकाउंट ओपन होते हैं पोस्ट ऑफिस और बैंक्स में, तो आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं, मैंने यहाँ लिंक दिया है। अब आपका यहाँ पे है ये सारी स्टेट वाइज लिस्ट। अब आपका क्वेश्चन आएगा कि हमें बैंक में जाके डॉक्यूमेंट्स क्या सबमिट करने हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं। तो डॉक्यूमेंट्स बिल्कुल ही बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं, बर्थ सर्टिफिकेट, ठीक है, girl child का और जो पेरेंट्स या गार्जियन, क्योंकि वही अकाउंट ओपन कराएंगे तो उनके के वाई सी डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे। अब आप जानना चाहेंगे कैसे ये पैसा सेवेंटी लाख बनेगा और कैसे आपका सेवेंटी लाख मेच्योरिटी भी हो जाएगा Tax फ्री। इस पर आप तीस परसेंट से भी ज़्यादा Tax सेव करते हैं। कैसे करते हैं जानते हैं। यहाँ मैंने कैलकुलेटर का लिंक दे रखा है, आप इस पर क्लिक करिए। करते ही यहाँ पे ना आपके सामने कैलकुलेटर आ गया। तो अब यहाँ से सबसे पहले फ्रीक्वेंसी सिलेक्ट करनी है कि कैसे आप पैसा डालते हो, मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयरली या ईयरली। मैं ईयरली सिलेक्ट करती हूँ। एंटर करें इंस्टॉलमेंट अमाउंट, कितना इंस्टॉलमेंट का अमाउंट आप डालेंगे, तो मैं यहाँ पे one lakh fifty thousand enter कर देती हूँ। Then current rate of interest देखिए एट पॉइंट टू यहाँ पे अपने आप आ रहा है, तो जो भी करंट इंटरेस्ट रेट होगा इस कैलकुलेटर में अपने आप रिफ्लेक्ट होगा। डिपॉजिट की टर्म्स देखिए फिफ्टीन ईयर्स ऑटोमेटिक आ रही है कि पंद्रह साल तक इस अकाउंट में पैसा जमा कराना ही पड़ता है। और यहाँ पे मेच्योरिटी की टर्म्स भी खुद आ रही है ट्वेंटी वन ईयर्स। ये डिटेल्स खुद ऑटोफिल आ रही है, आपको तो बस यहाँ पे फ्रिक्वेंसी सिलेक्ट करनी है, अमाउंट डालना है और बस सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करते ही कैलकुलेशन आ गई। टोटल आप डिपॉजिट कराएंगे पंद्रह twenty two lakh fifty thousand rupees, यानी वन पॉइंट फाइव लाख को मल्टीप्लाई करेंगे अगर आप फिफ्टीन लाख से तो इतना ही अमाउंट बनेगा। तो जैसे जैसे आप ये अमाउंट जमा कराते रहेंगे हर साल ये डेढ़ लाख पर ही आपका थर्टी परसेंट का Tax बचेगा, यानी अप्रॉक्सीमेट डेढ़ लाख नहीं आपने एक ही लाख जमा कराए हैं Tax सेव होने की वजह से, क्योंकि एटी सी में आपको इसकी डिडक्शन मिल जाती है। Then आपको देखिए इंटरेस्ट कितना मिलेगा, अगर एट पॉइंट टू परसेंट का ही हम एवरेज इंटरेस्ट रेट लें जो करंट चल रहा है अभी, एवरेज करेगा ये, तो आपको फोर्टी नाइन लाख के करीब का यहाँ पे इंटरेस्ट मिलेगा। और ये कंपाउंड होता रहता है क्योंकि इंटरेस्ट भी आपको निकाल तो सकते नहीं हो आप, और ये कंपाउंड होता रहता है, तो इसीलिए इसका अमाउंट बन जाएगा टोटल सेवेंटी वन लाख से भी ज़्यादा। और जब ये आपको मेच्योरिटी पे पैसा मिलेगा विद इंटरेस्ट, तो ये पूरा पैसा इंटरेस्ट भी और आपका जो मेच्योरिटी अमाउंट है पूरा का पूरा एग्जाम्प्ट होगा, आपको इस पर कोई भी Tax नहीं देना। ये इंटरेस्ट भी आपका Tax फ्री और ये अमाउंट भी आपका tax free. Approximate seventy one lakh rupees आपको मिल रहे हैं, ठीक है, पंद्रह साल पैसे जमा कराने से सुकन्या समृद्धि अकाउंट में। और जैसे ही आपकी आपको मेजर नीड उसकी मैरिज पे और उसकी हायर स्टडीज़ के लिए होती है girl child की, तो उसी टाइम पे आपके पास ये पैसा अवेलेबल होगा उसको यूज़ करने के लिए। आप कितना अच्छा फ्यूचर दे सकते हैं अपने girl child को, आप खुद देख सकते हैं। तो आप यहाँ पे अपना अमाउंट जो भी आप जमा कराना चाहें उसको चेंज करके भी देख सकते हैं कि आपके लिए कितना यहाँ पे बेनिफिट शो हो रहा है। इस कैलकुलेटर का लिंक इसी आर्टिकल में है, आर्टिकल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप इसको ज़रूर चेक करना। इसी आर्टिकल में जहां आपको कैलकुलेटर का लिंक दिख रहा है, इसको नीचे अगर आप पढ़े तो मैंने बिल्कुल एग्जैक्टली Law की लैंग्वेज यहाँ पे डाल ली। आप इसको ध्यान से पढ़ना, अब आपने समझ लिया है, अब आप ये Law की लैंग्वेज पढ़ना, इसमें सभी यही बातें लिखी हैं, थोड़ा सा और डिटेल में है तो आपको अच्छे से क्लैरिटी होगी। जैसे मैच्योरिटी वगैरह के लिए भी इसमें काफ़ी अच्छे से डिटेल में Rules एक्सप्लेन किए हुए हैं, power to relax, closure of maturity, withdrawal. तो आप इसको पढ़िए, आपकी और भी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग बनेगी। पर Sukanya Samriddhi Yojana आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है। अगर आपकी girl child है, आप इसका भरपूर बेनिफिट लें और और भी पर्सन्स के साथ इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। C A Guru ji channel पर इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस आती रहती है। वीडियो के नीचे भी सब्सक्राइब का बटन है, या आप चैनल पेज पे जाएं, सब्सक्राइब पे क्लिक कर लें, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है। और अगर आप या आपके किड्स एडवांस लर्निंग में इंटरेस्टेड है तो C A Guru ji classes dot com पर एक बार विजिट करें। यहाँ पे हमारे कोर्सेज अवेलेबल हैं Tax से related, income tax, G S T, trademark, T D S, automation, accounting with Tally Prime, company registration, reconciliation, इस तरह के कोर्स अवेलेबल हैं। जिस भी कोर्स में आप इंटरेस्टेड हैं उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप पहले कोर्स कवरेज को रीड करें और then आप ऐड टू कार्ट करके जब पेमेंट कर देंगे तो यहीं पे आपका लॉगिन क्रिएट हो जाएगा। यहाँ से आप इसको फिर फर्दर देख सकते हैं, अपनी नॉलेज बढ़ा सकते हैं। बहुत सारे पर्सनस हमारे कोर्सेज का बेनिफिट लेके ऑलरेडी एडवांस लर्निंग कर चुके हैं और अच्छा खासा अर्न कर रहे हैं। आप भी इसका बेनिफिट लें C A Guru ji classes dot com से। Thank you so much.